कस्तूरी कुंडल बसै, मृग ढूंढे वन माही। ऐसे ही घट घट राम है, दुनिया देखे नाही। कस्तूरी कुंडल बसै। साथियों, कहा गया है कि भगवान को कहाँ ढूंढें, भगवान है कहाँ। कोई धर्म कहता है कि भगवान एक है और वो कहीं रहता है। जब हम अपनी सनातन संस्कृति के माध्यम से कहते हैं कि कड़ कड़ में भगवान, तो वो कहते हैं कि ये कड़ कड़ में भगवान नहीं, ये भगवान ने बनाया है, भगवान कहीं और है। भगवान को वो जो भी कुछ कहते हों। साथियों, हमारी इस पृथ्वी को किसी एक व्यक्ति ने पूरी पृथ्वी नहीं घूमी होगी। अलग अलग व्यक्तियों ने पृथ्वी घूमी है, उन्होंने अपना अपना लिखा, तो हमें पृथ्वी के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। कोई एक व्यक्ति पूरी पृथ्वी को नहीं जान सकता। और ऐसी तेरह लाख पृथ्वी सूरज के अंदर फेंक दी जाए तो सूरज में समा जाएँगी, तेरह लाख सूरज के अंदर। और ऐसे लाखों सूरज फेंक दिए जाएं तो आकाश गंगा में समा जाएंगे। और ऐसी लाखों आकाश गंगाएं हमारी इस सृष्टि चराचर इस जगत में व्याप्त हैं। तो ईश्वर कहाँ है? उसने कोई ऑफिस बनाया, कोई जगह है जहाँ से पूरी दुनिया को ऑपरेट कर रहा है? तो साथियों, कबीर दास जी ने क्या कहा उसको समझें कि ईश्वर है कहाँ, यानी कि राम। जैसे कि आपने बच्चों को देखा होगा, वो जब साबुन से, सर्फ से वो गोल गोल गुब्बारे जैसे फुलाते हैं तो उनमें से कुछ गुब्बारों का आकार शुरू में छोटा होता है और धीरे धीरे वो बड़े होते जाते हैं। साथियों, कहते हैं कि जो अध्यात्म कहता है कि ईश्वर अकेला था तो उसकी इच्छा हुई एक से अनेक होने की, और वहीं से इस सृष्टि का विस्तार हुआ। विज्ञान कहता है कि प्रारंभ में एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ और वहाँ से जिस तरह किसी पटाखे में या जो चरखी होती है वो चलती है, तो इस तरह उसमें विस्फोट हुआ और आज भी उस गति से जो विस्फोट से जो चीज़ें अलग हुई वो आज भी अंतरिक्ष में सेलेस्टियल बॉडी के रूप में, अंतरिक्ष पिंड के रूप में घूम रही हैं। वैज्ञानिक खोज कर चुके हैं कि आज भी इस ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, यानी कि आज भी वो जो विस्फोट हुआ था उसके जो पार्टिकल्स हैं वो आज भी दूर जा रहे हैं, यानी कि वो विस्फोट की जो गति है, विस्फोट की जो ऊर्जा है आज भी विद्यमान है और वो जो पिंड है वो दूर जा रहे हैं। कहाँ तक जाएंगे इसके बारे में पृथ्वी लोक पर रहने वाला कोई व्यक्ति नहीं जान सकता, क्योंकि हमारा जो मस्तिष्क है वो हर चीज़ की एक सीमा जानता है।
अंत कहाँ होगा इसके बारे में हम सोच ही नहीं सकते, कल्पना ही नहीं कर सकते। तो साथियों, जिस तरह वो गुब्बारा जो फूलता है, वो पूरा गुब्बारा ही बड़ा होता जाए, हम बता नहीं सकते इसका कहाँ ओर है और कहाँ छोर है। साथियों, परमात्मा ईश्वर किसी एक जगह नहीं, हम, आप, हमारे आसपास निर्जीव वस्तुएं, लोहा, कंकड़, पत्थर, सभी उस सृष्टि का विस्तार है, उस परमात्मा का विस्तार है। जैसे एक शरीर होता है, वैसे ये सब उसका शरीर है। तो भगवान कहाँ है, परमात्मा कहाँ है, वो एक जगह नहीं है। मैं बोल रहा हूँ ये मोबाइल, ये प्लग, ये कार, ये आसपास के पेड़ पौधे उस परमात्मा का ही एक हिस्सा है। तो वह सब समझने की ज़रूरत है कि उस परमात्मा को आपको ढूंढना है तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। हमारी हिंदू संस्कृत में कण कण में भगवान, यानी किसी भी चीज़ को, अगर आप एक चौक को, एक पड़ा हुआ कंकड़ है, उसको, एक पत्ती को, एक कीड़े को, किसी को भी आप परमात्मा मानकर उस परमात्मा को याद कर सकते हैं। खुद में, खुद को। एक बच्चा था हमारे मोहल्ले में, छोटा था, तो जब वो स्कूल जाता था तो वो खुद के पैर छू कर जाता। कहा गया होगा कि घर से सब लोग पैर छू कर आएंगे, तो जब घर से निकलता तो वो अपने पैर छूता था। छोटा था तो शुरू में मुझे भी थोड़ा उस पर हंसी आई या लगा कि इसे पता नहीं है, इसे अबोध है, लेकिन काफ़ी दिनों के बाद समझ में आया कि ईश्वर जो भी हम कुछ करते हैं, जो भी कुछ सोचते हैं, जो भी कुछ विचारते हैं, वो सब ईश्वर ही कराता है। तो परमात्मा हमारे अंदर भी है। कभी आप खुद के पैर छू कर देखो, आपको एक विशेष अनुभूति होगी। परमात्मा को ढूंढने की जरूरत नहीं है। कबीरदास जी ने कहा कि कस्तूरी मंडल वसै कुंडल वसै मृग ढूंढे वनमाए। हिरन की नाभि में कस्तूरी रहती है और उसकी खुशबू हिरन को अच्छी लगती है। हमें भी परमात्मा अच्छा लगता है, हम उसकी भक्ति करते हैं और उसको ढूंढते हैं। इसलिए वह कस्तूरी की तलाश में वन वन घूमता रहता है, किंतु वह मिलती नहीं, क्योंकि वह तो उसकी नाभि में ही मौजूद है। ये बात वही समझ पाता है। इसी तरह मनुष्य इस बात से अनजान है कि उसके मन में ही भगवान है, भगवान उसके अंदर ही है। तो अब हम कहेंगे कि ये तीर्थ यात्राएं, तो साथियों, ये मन को अच्छा करने के लिए, अब हम ये नहीं कह सकते कि वहाँ भगवान नहीं है, भगवान वहाँ भी है। अगर आपको वहाँ भगवान मिलता है, वहाँ भगवान आपको लगता है, आप वहाँ जाइए, आपको अंदर लगता है यहाँ रहिए। ये सब कर्मकांड और एक व्यवस्था है, ये भी ज़रूरी है। हम जब एक जगह जाते हैं जहाँ आध्यात्मिक चिंतन होता है तो वहाँ की जो ऊर्जा होती है वो सकारात्मक होती है। हो सकता है हमारे आसपास की या हमारे अंदर की ऊर्जा उतनी सशक्त ना हो तो हम यहाँ भगवान का अनुभव ना कर पाएँ। तीर्थ स्थानों पर जाकर हम भगवान का अध्ययन करते हैं। तो साथियों, कहना का अर्थ ये है कि भगवान को ढूंढने की आवश्यकता नहीं है, आप जहाँ चाहें भगवान को प्राप्त कर सकते हैं।